Hi friends, this is Manoj Yadav and you are watching my movement S W N. आज का जो हमारा शेड्यूल है फ्रेंड्स, वो हमारे शारीरिक व्यायाम के ऊपर ही है और इस शेड्यूल के पूरे होते ही आपको शारीरिक व्यायाम का कंप्लीट पैकेज मिल जाता है। और आने वाले वीडियो में हम आपको प्राणायाम का कंप्लीट पैकेज देने वाले हैं और हम यौगिक आसनों का भी कम्प्लीटली विश्लेषण करेंगे उसका डिटेल में, और बहुत सारे कॉमन डिजीज़ और असाध्य रोगों का भी टॉपिक लेकर के हम उस पर डिस्कस करेंगे कैसे उनको ठीक किया जाए नेचुरल रिसोर्सेज और हमारी यौगिक क्रियाओं की सहायता से, उनके होने के कारण क्या है और उन, उनको कैसे क्योर किया जाए। इन तमाम पहलुओं पर आप, आपसे बात करेंगे आने वाले वीडियो में दोस्तों। आते हैं आज की टॉपिक पर, जो कि हमारा दंड व्यायाम का ही अपग्रेडेड वर्सन है, क्योंकि इसकी टोटल संख्या तीन है दोस्तों, एक दंड के और दो बैठक के। पहले के दंड बैठक और आज के दंड बैठक में सिर्फ अंतर इतना ही है कि वहाँ उसको हम अपग्रेड करने के लिए उसमें गति का परिवर्तन करते थे, लेकिन आज के दंड बैठक में हम गति के परिवर्तन में बिल्कुल ध्यान नहीं देंगे। इसमें बिल्कुल हम सिर्फ कुंभक की टाइमिंग को बढ़ाने में ही ध्यान दिया जाता है इस आज के व्यायाम में दोस्तों। और ऐसा करने से हमारी सिर्फ शारीरिक व्यायाम के भी लाभ नहीं मिलते, इसके साथ साथ हमें प्राणायाम के भी लाभ मिलते हैं। इसलिए एक अच्छे और उच्च कोटि का व्यायाम बन जाता है दोस्तों। एक अच्छा और उच्च कोटि का व्यायाम वही है दोस्तों जो हमारे पूरे बॉडी पार्ट पर काम करता है, ना कि एक पार्टिकुलर बॉडी पार्ट पर। और जितने भी हमने वीडियो आपको प्रोवाइड किए हैं ये हमारे पूरे बॉडी पार्ट पर काम करते हैं। सिर्फ अंतर यही है कि सब में ऊर्जा जो हमारी खर्च होती है वो उसका स्तर अलग है दोस्तों। किसी में ज़्यादा फोर्स लगता है, किसी में कम लगता है। तो स्टेप बाय स्टेप वाइज हमारे इस वीडियो को, पिछले वीडियो को फॉलो कीजिए और तब यहाँ तक इस हमारे वीडियो में इंटर कीजिए दोस्तों इस व्यायाम में, क्योंकि इसमें वही लोग कर सकते हैं इस व्यायाम को जिसकी शारीरिक फिटनेस अच्छी है और जिनका रेगुलर एक्सरसाइज जो लोग करते हैं, और जो रोगग्रस्त हैं और जो कमज़ोर व्यक्ति हैं वो इसका अभ्यास नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि दोस्तों इसमें ऊर्जा ही इतनी लगती है कि इससे आपको इंजरी भी आ सकती है। और इसीलिए देखिए दोस्तों, क्योंकि सीढ़ियाँ स्टेप बाय स्टेप चढ़ी जाती है, फर्स्ट स्टेप से लेकर के लास्ट स्टेप आप डायरेक्ट जंप नहीं करते हो, तो इसीलिए हमारे पिछले वीडियो को फॉलो कीजिए और इसमें फिर इस व्यायाम को आप प्रैक्टिस कीजिए दोस्तों। तो मैं आपको करके बता रहा हूँ और इसके कुछ मुख्य लाभ मैं आपको अंत में ज़रूर बताऊँगा, और इसके प्रिकॉशन वही लागू होते हैं जो हमारे दंड और बैठक में लागू होते हैं दोस्तों। तो पहले हम इसका अभ्यास करके देख लेते हैं, फिर मैं आपको इसकी कुछ मुख्य लाभ जो है मैं आपको अंत में ज़रूर बताऊंगा। तो पहले मैं दंड का दिखा रहा हूं दोस्तों, फिर मैं बैठक के दो अभ्यास दिखाऊंगा। तो इसके करने की विधि एक बात यह है दोस्तों कि आपको पहले के सारे व्यायाम कर लेने हैं और लास्ट में इसको किया जाता है। ऑयल मसाज भी पूरे बॉडी में ले लें, इससे आपको करने में मदद मिलेगी, क्योंकि हमारा बॉडी टेम्परेचर भी थोड़ा बिल्ड हो जाता है और थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी भी हमारे शरीर में बनी रहती है लंबे समय तक। इसका पोजीशन वही है जो हमारे वक्ष विकासक दंड में जो सीधे नॉर्मल पुशअप में लेते थे दोस्तों, इस प्रकार से हाथों को अपने शोल्डर के समानांतर मजबूती से रखें यहाँ पर, क्योंकि बहुत लंबे समय तक आपके कलाइयों पर जोर लगने वाला है। और पैरों को सटा के रखें, मैक्सिमम पाँच इंच ले सकते हैं दूरी, और इतना ही पीछे लेना है कि आपका बॉडी जब आगे करे एक सीध में तो आपका जो चेस्ट है वो कलाइयों के आगे आ जाए।
और जब मोड़ेंगे, जब हम नीचे की ओर जाएँगे तो आपके बाइसेप्स और फोर आर्म्स में 90 डिग्री का एंगल बनना चाहिए दोस्तों, तो इस प्रकार से। तो यहीं पर आपको श्वास भरना है और नीचे जाना है। देखिए इस प्रकार से धीरे धीरे जाए नीचे। यही टाइमिंग को आपको डेली बढ़ाना है और पूरी बॉडी एक सीध में होनी चाहिए गर्दन के साथ। और बीच में आप होल्ड भी कर सकते हैं, जितना यथासंभव आप लग होल्ड कर सकते हैं। और यहाँ एक बार आपको एक्सेल करना है। कैसे करना है ये देखिए, पूरी बॉडी को आगे खींचते हुए आपको एक्सेल करना है और फिर श्वास भर के वहीं वापस आना है। और फिर धीरे धीरे आपको पूरी बॉडी को एक सीध में ऊपर उठाना है और अपने फोर आर्म्स को अंदर की ओर थोड़ा ट्विस्ट करना है और एक्सेल करना है। ट्विस्ट करने से हमारे फोर आर्म्स, बाइसेप्स और शोल्डर में विशेषकर व्यायाम करवाता है दोस्तों, जिससे उनको मजबूती मिलती है। ये था दंड का एक अभ्यास दोस्तों। देखिए इसमें कितना टाइमिंग लगा। फिर मैं आपको एक अभ्यास थोड़ा स्पीड में करके दिखा देता हूँ। धीरे धीरे जाइए, टाइमिंग को बढ़ाते हुए और पूरी बॉडी को आगे करते हुए एक्सेल कीजिए। फिर वापस आइए सांस भर के और धीरे धीरे पर उठाइए। एक्सहेलेशन और इनहेलेशन दोनों आपको कंप्लीट तरीके से पूरी गहरी लेनी है दोस्तों, और गहरी बाहर भी छोड़नी है। अब मैं आपको बैठक का अभ्यास दिखा देता हूँ, जो इसके दो अभ्यास हैं। इसका पोस्चर बिल्कुल सिमिलर है, लाइक राममूर्ति बैठक दोस्तों। दोनों पैरों के समांतर आपको भुजा पैरों को खोल के उंगलियां सीधी, और आपको पहला जो इसका अभ्यास है उस पर आपको पैरों की उंगलियों पर बैठना है। धीरे धीरे इस प्रकार से देखिए, श्वास भरिए और बाजुओं को मोड़ते हुए आपको नीचे जाना है धीरे धीरे। बीच में कहीं श्वास नहीं लेना, नहीं छोड़ना है। पिंडलियों में बैक को टच कीजिए और फिर वहीं से धीरे धीरे वापस आइए। और पूरी बॉडी टाइट कीजिए और एक्सहेल कीजिए। ये था इसका बैठक का पहला अभ्यास। दूसरा पूरा सिमिलर है दोस्तों, सिर्फ आपको पूरे पैरों के चौकों पे बैठना है।
ये था इसका अभ्यास करने का तरीका दोस्तों। अब इसके बेनिफिट्स की बात आती है। इससे पहला बेनिफिट हमारा यह होता है दोस्तों कि हमारी जो लंग्स की, फेफड़ों की ऑक्सीजन लेने की क्षमता बढ़ जाती है। आपका ऑक्सीजन लेने का इंटेक बहुत ज़्यादा ट्रिमेंडसली बढ़ जाता है। आम आदमी से आप पचास गुना ज़्यादा आपका इंटेक लेवल बढ़ जाता है ऑक्सीजन का, जिससे हमारे पूरे बॉडी के एक एक पार्ट को ऑक्सीजन की पूर्ति होती है दोस्तों, क्योंकि हर एक बॉडी पार्ट के लिए संचालन के लिए जो सबसे आवश्यक तत्व है वो ऑक्सीजन ही होता है। सर्वप्रथम वही सभी पार्टों को सक्रिय करता है, तो ये इसका बहुत ही ज़बरदस्त लाभ है। दूसरी बात, आपकी हृदय प्रणाली को बहुत स्ट्रॉन्ग करता है और आपका पूरा शरीर वज्र की भांति मजबूत बन जाता है, लोहे की भांति दोस्तों। अगर इस और इसको अभ्यास को करने का दो तीन लगाइए, जितना आप लगा सकते हैं, सिर्फ आपको टाइमिंग को ध्यान देना है। जिस दिन आप तीन मिनट की टाइमिंग को क्रॉस कर जाएंगे एक अभ्यास में, उस दिन आप चुनिंदा लोगों में गिने जाएंगे दोस्तों फिटनेस की दुनिया में, जिससे आपको पूरी दुनिया आपकी लोहा मानेगी आपके फिटनेस की। तो ये थे इसके लाभ दोस्तों। मेटाबॉलिज्म भी इससे हमारे बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त हो जाता है। इसको बहुत ज़्यादा नींद आती है, सोने की आदत है, उनकी नींद की कोटा बहुत ज़बरदस्त कम हो जाती है और एक गहरी नींद आती है। और दूसरी बात, हमारी मानसिक क्षमता को यह बहुत ज़बरदस्त तरीके से विकसित करता है एकदम, क्योंकि ऑक्सीजन की लेवल जैसे इंटेक्ट बढ़ता है तो मैक्सिमम ऑक्सीजन हमारा मस्तिष्क ही सबसे ट्वेंटी परसेंट ऑक्सीजन एब्जॉर्ब करता है दोस्तों। तो ये हमारे मस्तिष्क के विकास के लिए भी बहुत ही लाभकारी व्यायाम है और इसके बहुत अनगिनत लाभ हैं जो हमारे दंड बैठक में सारे लाभ को ये पूर्ति करता है दोस्तों, और एक एक पार्ट को आपको मजबूत बनाता है। प्रिकॉशन वही है, जिनको हृदय रोग है विशेषकर और हाई बीपी वाले इसका अभ्यास ना करें, क्योंकि हमारे हृदय प्रणाली पर बहुत ज़्यादा जोर डालता है ये, तो वो लोग बिल्कुल इसका अभ्यास ना करें। और जिनको जिन हमारे बॉडी पार्ट में इस अभ्यास के दौरान जोर लगता है, उस बॉडी पार्ट में अगर इंजरी है फिर भी इसका अभ्यास ना करें। तो ये थी इसकी बातें दोस्तों, इसको अभ्यास कीजिए। अब मेरा विश्वास मानिए ये बहुत ही ज़बरदस्त व्यायाम है, दुनिया में इसका रिप्लेसमेंट और कोई दूसरा व्यायाम नहीं कर सकता है। तो हम कैसा लगा हमारा वीडियो दोस्तों आज का ज़रूर बताइएगा कमेंट में, और अच्छा लगे तो शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन हिट कीजिए दोस्तों फॉर our latest update दोस्तों। तो ये था आज की बात दोस्तों, हमेशा खुश रहिए, स्टे हेल्दी, बाय बाय।